नमस्कार दोस्तों, सबको मेरा जय जगन्नाथ। और आज तारीख है 20 जून 2023। आज है रथ यात्रा, भगवान जगन्नाथ का सबसे बड़ा फेस्टिवल हमारे उड़ीसा में। ये बहुत ही अच्छी तरह मनाते हैं और दुनिया में एक ही भगवान है जो कि साल में एक बार बाहर निकल के अपने भक्तों से मुलाकात करते हैं। आज के इस पवित्र दिन पे सिर्फ यही भगवान से मैं प्रार्थना करती हूँ कि आप सब लोग खुश रहें, हंसते रहें और आपकी ज़िंदगी में कोई भी दुख ना हो। तो भगवान जगन्नाथ का नाम लेके आज का वीडियो मैं स्टार्ट करती हूँ। आज बात करेंगे adenium के बारे में। और ये मेरे सारे AddeniumS जिनको मैंने रूफटॉप पे रखी थी और इनके बारे में मैं वीडियो भी आप लोगों के साथ शेयर करती रहती हूँ, कब क्या फर्टिलाइज़र इसमें मैं देती हूँ। ये सारे AddeniumS के पौधे मेरे बहुत ही सुंदर ग्रोथ है, इनके हेल्दी हैं, लेकिन फूल की थोड़ी कमी है और ये फूल कम होने का वजह भी है। और मैं पहले आप लोगों को दिखा देती हूँ। ये सब मैंने सिंडर पे लगाया है। सिंडर मुझे adenium के लिए थोड़ा ज़्यादा पसंद है। इसका मैंने जब लास्ट फरवरी में रिपोर्टिंग किया था उस टाइम पे भी मैंने आप लोगों के साथ वीडियो शेयर किया था। इसमें जो पॉटिंग मिक्स मैंने दिया था ये 90% सिंडर है और 10% वर्मी कंपोस्ट, और उसमें थोड़ा सा मैंने बोन मील, हॉर्न मील और नीम केक मैंने मिलाया था। पौधे का ग्रोथ तो बहुत ही अच्छा हुआ है। उस टाइम पे मैंने इनको प्रूनिंग भी कर दिया था। आप लोगों ने मेरे फरवरी में मैंने जो वीडियो अपलोड किया था वो आप लोग ज़रूर देखिएगा। पौधों का ग्रोथ तो बहुत ही अच्छा आया, लेकिन उसमें फ्लावरिंग की थोड़ी कमी हो गई है। उसके दो तीन वजह भी हैं। पहला जो कारण है वो है मैंने सिंडर पे लगाया है तो सिंडर में कुछ भी फर्टिलाइज़र देने से वो ज़्यादा दिन रहता नहीं है। सिंडर हम लोग इसीलिए ही यूज करते हैं ताकि पानी अपने जो पॉटिंग मिक्स में ज़्यादा देर तक ना रहे। जैसे ही हम लोग डाले पानी उसमें, पानी तुरंत ही अपना जो ड्रेनेज होल है उसमें से निकल जाए। तो फर्टिलाइज़र जितना भी डाल लें वो ज़्यादा दिन तक पॉटिंग मिक्स में रहता नहीं है, ड्रेनेज होल में पानी के साथ वो निकल जाता है। वो पहला रीज़न है। तो आप सोच रहे होंगे फिर मैंने सिंडर, इसका जो मीडिया है सिंडर क्यों रखा है। तो सिंडर मुझे adenium के लिए बहुत ही पसंद है क्योंकि adenium में ज़्यादा पानी का ज़रूरत नहीं होता है, ओवर वाटरिंग का खतरा नहीं रहेगा अगर मैं सिंडर यूज करूँगी। इसीलिए ही मैंने सिंडर यूज किया है क्योंकि थोड़ा सा भी अगर पानी रुक जाता है तो जल्दी से उसमें root rot होने के चांसेस रहते हैं। रिपोर्टिंग के बाद अगर मैं Chemical Fertilizer यूज करती तो मेरे पौधे में ज़रूर फूल आते। Chemical Fertilizer में जैसे कि एन पी के बावन चौंतीस हो या फिर पोटास हो या एन पी के जीरो जीरो पचास, ये सब अगर आप लोग प्लांट्स में डालेंगे तो आपके पौधे में पक्का फूल आएंगे ही आएंगे। लेकिन मैं हमेशा Organic फर्टिलाइज़र थोड़ा ज़्यादा पसंद करती हूँ और सबको पता है Organic फर्टिलाइज़र थोड़े स्लो रिलीजिंग फर्टिलाइज़र होते हैं, इसीलिए ज़्यादा फूल नहीं हुए, थोड़े कम ही फूल आए।
और तीसरा है Chemical Khad मैंने इसलिए भी यूज नहीं किया क्योंकि अभी जो धूप है इस साल देखिए 45 डिग्री तक तो पहुंच गया था, तो केमिकल अगर फर्टिलाइज़र यूज कर देती तो उसका इफ़ेक्ट क्या होता वो पता नहीं है। मुझे थोड़ा डर लगा अगर ज़्यादा मैं यूज करूँगी Chemical Khad तो हो सकता है मेरे पौधे ख़राब हो जाएं, तो इसीलिए भी मैंने Chemical Khad का अवॉइड किया, जो कि मुझे बेहतर लगा इस टाइम पे। कोई बात नहीं, बाद में तो फूल भी आ सकते हैं। अगर पौधे हेल्दी हैं, अच्छे हैं तो फूल आप लोगों को तो सालों साल मिल ही जाएंगे।
तो इसमें
कोई टेंशन की बात नहीं है कि कोई भी जल्दबाजी भी करने की ज़रूरत नहीं है। अगर मेरे पौधे अच्छे हैं, हेल्दी हैं तो फूल मुझे ज़रूर मिलेंगे। बारिश के आने से पहले अभी मैं थोड़ा इनमें Organic fertilizer दे दूंगी। और ये जो Organic fertilizer है ये बहुत ही बेहतरीन है। अभी मैं गर्मियों के छुट्टी में भुवनेश्वर गई थी और लकीली एक दुकान पे मुझे Organic Potash मिल गया है, तो वो मैं आज अपने पौधों में दूंगी। आप लोगों को पता ही होगा पोटाश देने से कैसे अपने जो प्लांट्स है उसमें फ्लावरिंग आने लगते हैं, फूलों से भर जाते हैं अपने प्लांट्स। और जो मैं अभी पोटाश दूंगी ये 100% Organic है और अपने पौधे में ये बहुत ही अच्छा काम करेगा। क्योंकि ये Organic है तो इसीलिए मानसून शुरू होने से पहले ही मैं ये जो पोटाश है Organic Potash उसको अपने पौधों में दे दूंगी, क्योंकि अगर एक बार बारिश शुरू हो गया तो फिर Organic fertilizer का यूज करना थोड़ा अपने पौधे के लिए ख़तरनाक हो सकता है। हो सकता है कुछ फंगल इन्फेक्शन हो जाए, उसके चांसेस बहुत रहते हैं अगर मानसून में आप Organic fertilizer का इस्तेमाल करें। तो इसीलिए अभी मानसून शुरू होने से पहले ही मैं ये जो Organic Potash है उसका इस्तेमाल अपने पौधों में करूंगी। और देखिएगा 15 दिन के बाद ही उसमें फ्लावरिंग होना शुरू हो जाएगा और फ्लावरिंग जब होगा उसका अपडेट मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूंगी। फर्टिलाइज़र हमेशा शाम को देना मैं ज़्यादा पसंद करती हूँ। आज भी शाम को देने के लिए ही सोची थी, लेकिन एक दो काम आ गया तुरंत करने वाला तो उसको पहले करना पड़ा, इसीलिए थोड़ा रात हो गया है, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है। अभी फर्टिलाइज़र दे दूँगी, अभी भी अच्छा वक्त है फर्टिलाइज़र देने का। और आप लोगों को मीडिया दिख रहा होगा पूरा ड्राई है, तो जब भी फर्टिलाइज़र दें उसमें अपना जो वो प्लांट है उसमें वाटरिंग ना करें, जब मीडिया ड्राई हो तभी उसमें आप लोग फर्टिलाइज़र दें। फर्टिलाइज़र जब भी दें पौधे के बिल्कुल पास मत दें, उसको हमेशा पॉट के जो साइड वॉल है उसके पास दें। तो सिंडर को मैंने थोड़ा उधर से हटा दिया है क्योंकि उसमें मैं अभी फर्टिलाइज़र दूंगी। आज पूरा Organic fertilizer ही यूज करूंगी, थोड़ा सा नीम केक, फिर Organic Potash और बोन मिल। तो ये है Organic Potash जिसके बारे में मैं बोल रही थी। इसको एक चम्मच ही दूंगी मैं, 1 टेबलस्पून। और ये जो आप मेरे गमला देख रहे हैं ये 6 इंच पॉट में मैंने मेरा AddeniumS लगाया है, तो उसमें मैंने एक चम्मच ये Organic Potash दे दिया। उसके बाद मैं एक चम्मच उसमें दूंगी नीम खली। जैसे कि आप लोगों को पता है नीम खली बहुत ही अच्छा होता है पौधों के लिए, ये बहुत सारा बीमारियों से, इन्फेक्शन से अपने पौधे को बचाता है।
उसके बाद उसमें एक चम्मच मैं दूंगी बोन मील। बोन मील भी बहुत ही अच्छा होता है प्लांट्स के लिए। बोन मील जो होता है ये कैल्शियम और फास्फोरस से भरपूर होता है, तो अपने पौधे में बीच-बीच में बोन मील का इस्तेमाल भी आप लोग ज़रूर करें। फर्टिलाइज़र देने के बाद जितना सारा मैंने ऊपर सिंडर डाला था उसको फिर से फर्टिलाइज़र को मैं वो सिंडर से ढक दूंगी, ताकि मेरा जो फर्टिलाइज़र है उसका वेस्टेज बिल्कुल भी ना हो। फर्टिलाइज़र देने के बाद अभी मैं पानी नहीं दूंगी मेरे प्लांट्स में, पानी मैं कल सुबह ही अच्छे से पानी दूंगी। आज मैं जो ये फर्टिलाइज़र अपने दे रही हूँ AddeniumS में, ये बहुत ही अच्छा उम्दा फर्टिलाइज़र है। देखिएगा पंद्रह बीस दिन के बाद ही उसमें फूल आना शुरू हो जाएंगे। जब फ्लावरिंग उसमें होगा तो आप लोगों के साथ उसका अपडेट तो मैं ज़रूर शेयर करूँगी। आज मैं फर्टिलाइज़र दे रही हूँ और दस दिन के बाद और एक बार मैं उसमें ये वाला फर्टिलाइज़र दूंगी और उसके बाद तो मेरे पौधे फूल से बिल्कुल भर ही जाएंगे। तो आज का काम पूरा कंप्लीट हो गया है, सब AddeniumS को मैंने फर्टिलाइज कर दिया। मिलते हैं एक नए वीडियो में। आशा करती हूँ आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है please do like share and subscribe my channel. अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा। राइट साइड में बिल, बेल का जो आइकन है उसको हिट करना मत भूलिए for the latest update. Bye bye, thank you for watching.